दूद को वलज़ कर दे, पानी को वलज़ कर दे, यानि कीने वालों को वलज़ कर दे, मधीने वालों को वलज़ कर दे, देहिशाक लेशाक, एक त Poke सोटा का बात आगे से लेके पीछे तक पूरी जिन्दगी से सुनना, ये कई उंगली है? पीछे वाले बताओ अरे टीन देखके बताओ ना तीन कहा है बजाओ भी टीन, टीनों बराबर हैं नहीं जो सब से बड़ी वो सबसे उपर जो उससे छोटी वो उसके नीचे जो सबसे छोटी वो सबसे नीचे अذimento की शक्षा देखो तीनो एक बूसरे से अलग भी ही और मिला दो तो मिल भी आ इसे करो तो अलग ऐसे करो तो मिल ठीक एन कर के देखो अर मेरे पात कोई स्पेशल उफिसящ लिल और जो आपके पास हुँए मेरे पास है इसे कर, मिलाना, तीनों, इस तीनों में जो बीच वाली है ना इसको दरा गवर से देखना, इसकी खास बात यह कि यह जब चाहे ओपर वाली से मिलना, तो कटा, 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 अगर कोई निरोलोजीकल प्रॉबलम उंगली में नहीं है तो मिलाने में दिक्त नहीं हो, खटा खट, मिला के दो, ऐसे ये जब चाहे नीचे वाली से, तो ये देखिए, खटा खट, खटा खट, खटा खट, यानि इस बीच वाली का connection, उपर वाली नीचे वाली से भी, उपर वाली से भी नीचे वाली से भी, और एक साथ दोनों से चाहे तो वो भी, ये देखो, उप उपर वाली से भी नीचे वाली से ये बीच वाली हाँ अगर ये नीचे वाली चाहे कि मैं उपर वाली से कनेक्ट हो जाओं जलाम लगाके जंप करके कूद के उचल के तो जब तक बीच वाली से नहीं मिली है उपर वाली तक नहीं पहुंची है जब तक बीच वाली से नहीं क बिला तश्वी बिला तश्वी तो कि अल्ला उपर नीचे से पाक है अल्ला उपर नीचे से पाक है मैं समझाने के लिए बिला तश्वी खुदा बुजर्गो बर्तर ने उगले देखत रहो खुदा बुजर्गो बर्तर ने नीचे वाजों की हिदायत के लिए एक बीच वाला पेज़ा बिचषवाब भीज़ा बीचवाब भीज़ा भीज़ा आपके भीज़बा कर जा पहुँच जाए ताकि जिस काम के लिए मुझे भीज़ा गया है, हुआ आपके काम आ जाए फिर से मैं दो रारोह कुम्स हुदा बुज़र्ग बर्तरने नीचे वालों की हिदायत के लिए एक बीच वाला भेजा और उसे बीच में रखा गोया रखकर ये पैगाम दिया कि ए महबूब आप बीच में हो क्यों क्यों क्योंकि आप रब और सब के बीच की कड़ी हो रब और सब के बीच की कड़ी हो आपको बीच में इसी लिए तो रखा ताकि सब सम कि आप ना रब की तरह हो, ना सब की तरह हो। मैंने सोच लिया था कि जो यह सोच के भी आएगा कि मैं नहीं समझूंगा, उसे भी समझाओंगा। बारी जोड़ी लंबी बात नहीं करना है, पूरी तवज्जों के साथ, तुम रब और सब तवज्जों चाहूंगा, कड़ी से कड़ी मिली, की बीच की कड़ी, बीच में रखा, ताकि सब समझ जाएं कि तुम ना रब की तरह हो ना, बोलियो जोर से, और जोर से जिसे दस मु से लिच मेर का, ताकि को रां मु जोसे, बीच मेर का, ताकि को रां मु जोज।, म sendiri वारूष तो मन कि घच मु जोज से लोगा, पी फिर ते नंवजम जोज।, मन आजि के तो स्वजदों के साथों, बीच मेर का, ताकि जीवन जėन मु जों।, मन की acompan острऄे जों Will की छोणी Amen! लकार प्टाय प得 प्काह, यॉझारी जो ध्याने मुसि ए!' जब इभा ध्याई मुसि ए! प्टायी मुसि ए! ॉझा सो प नाह ए! ॉ noirा कोլचा सोstory ॉ आई मुस्ताफआ हमने, हमने, आपको बीच में इसी लिए रखा ताकि आपको जो चाहिए, वो मुस्से लेते नहें रहो जो तुम्हें चाहिए वो मुस्से लेते रहो नारे तबी नारे रिशाला सीद नुरानी इंया सहा START दूला नारे तबी जो तुम्हें चाहिए वो मुझसे लेते रहो और ए बन्दों जो तुम्हें चाहिए वो मुस्तफा से लेते रहो उरे फासिक दो ना समय सका मगर आम इाम आशिक ने समझा दिया आला हस्रत, अजीम बर्कत, इमाम इश्को महब्वत, दर्या रह्मत, तंगल करामत, जबल अस्तिकामत, हकानियत की शान, सुन्यों की जान, अहमद रजाखान, अलेहिर रह्मत अवर्ने दुबान में, कुफर के ताबूत पर, आखरी किल ठोकते हुए, जब अपने अकीदे का इज़ार किया, तो यू अर्स किया, कि या रसूल आल्ला वही रब है, जिसने तुझ को हमतन करम बनाया, हमें भीक मागने को दरास्ता बनाया, वाह, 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 बहुत हुआ अशालला, वाह, गोया सब दे के क्या था, ए महभू, ये सब जो मैं दे रहा हूँ, ये मेरा है यानि तेरा है, ये मेरा है यानि, मदा नहीं आ रहा है मुझे, ये मेरा है यानि, क्योंकि जो मेरा है वही तेरा है, जो तेरा है वही मेरा है, तु महभूब है मैं महिभूब, तु चाहत है मैं चाहने वाला, तु मेरा सब कुछ तेरा है, तेरा सब कुछ मेरा है, यहाँ न कुछ मेरा नगुछ तेरा है जो है वो तेरा मेरा तभी तो इमाम एहले सुनत में नश्दियत के मूपे तमाचा मारते हुए अपना अकीदा बयान की यह दू यू कहा कि मैं तो मालिक ही कहूंगा कि हो मालिक के हभी यानि महदूब मोहिम्मे नहीं मेरा पेरा लुवावावावावावावावावावावावावावाव। तो उसमझ में आया है, अबादत कर लोगा है। लेकिन सुननते मुस्तफा के छाते के नीचे खड़े हो के, मना मुपे मार दी जाएगी अबादत। और इस योबहाँ बहुत करता था है। 6 करोड बरस तक Allah की अबादत करता रहा क्या बरस 6 करोड बरस तक पूरी चमात इस्तिमा करकर के मर जाएगी उतनी अबादत नहीं कर भाएगी जितना अकेला इबलीज ने किया 6 करोड बरस तक लेकिन क्या हुआ जहन्नमियों का सरदार बना दिया गया शेटानों का शेख बना दिया गया तमगा उसके सर पे लगा दिया गया निकल या मेरी जन्नत से 6 करोड बरस तक अबादत करने वाला क्यों निकाला गया मालूम हुक्मुआता आदम का सच्दे ताजिमी बचा लाओ सारे फरिष्टे सच्दे में चले गए वाकिए आप जानते हैं पहले पारे लिए इबली सुआ अकड़ गया नाई मैं नाई जाई और मंतिख का सुगरा कुबरा उसने वहां फिट किया ए अल्ला कैसी बात मुझे तुने आग से बनाया आदम को मिट्टी से बनाया खलकतनी मिन नारिं वखलकतहू मिन तीन अना खेर मिनू बगए रद्दे उसन गिराए नतीज़ निकाल ला इतना तुझ जा सानी है और सालिशा के स्टूड़न भी जानते हैं कहीं मुञालत आदे सुबरिया में सना हो जा दोज्जो चाहूंगा ए अल्ला तुने मुझे आग से बनाया आदम को मिट्टी से बनाया मिट्टी मिट्टी है आग आग है मैं आग से बना हूँ आए मैं better than आदम मैं आदम से बेअटर हूँ मैं नहीं जुकूंगा आदम जुके उसने ये नहीं देखा कि हुक्म देने वाला खुदा है इल्म की अकड़ और अबादत के नशे में चूरी विलिस छे करोड बरस तक अल्ला की अबादत करता रहा लेकिन मूँ पे मार दिया गए कोई पुरसाने हाल नहीं दिया मार दिया प्राबलम क्या था अबादत से उझे इंकार नहीं था अबादत तो उसने छे करोड बरस किये ताजीम से इंकार किया किस से बोलिये ताजीम से रिस्पेक्ट से सम्मान करने से इंकार किया कि मैं नहीं जूकूँँगा अचा वह हाल उसके शाजिर्दों का भी है देखो ना यहां से लेके आजम गड़ता अबादत का हो तो करेंगे नमास के लिए तो शहर शहर नगर नगर गली गली गाओं गाओं काओं काओं करेंगे अच का हाओ तो करेंगे रोजा रखाओ तो रखेंगे ज़कात का तो पूरा राइकट चलाएंगे लेकिन जैसे को नभी की ताजिम करो इंकार कर देते हैं मैं नहीं करूंगा नहीं करूंगा तो जहां पर उसका एकरार वहां इस इनका एकरार जहां उसका इंकार वहां इनका इंकार तो जो उसका से रिजार्ट वहीं का ही इंकार वहीं का और गो तो जन्नत में रहता प्दी vieläMoon से इंकार किया जन्नत sans आ है ये दूपाहि ये को पहले से बाए हैं अंदर जाएंगे कैसे ले जाने नभी की ताजीम से इंकार इतना खतरनाक की अबादतों को मूँ पे मार दिया गया गया दे नहीं हो तो जुकने से उसने इंकार किया था अब तो सच्दे ताजी नी हराम मैंने गापागल अब अगर कोई पत्थर से किसी को मारे मर जाए आदमी तो क्या 302 का मुखदमा नहीं होगा इक गोली से नहीं पत्थर से मारा तलवार से नहीं बंदूख से मारा नतिय दबाए के मार दे तो नहीं होगा तक या मुँ पे रखके कोई किसी की जान ले ले तो क्या 302 का मुखदमा नहीं होगा बोलो क्या समझे कि तरीका बदलने से तफ़ा नहीं बदलती मारो चाहे जैसे तफ़ा 302 ही लगेगी ताजीरते हिंद के तहट 302 लगेगी क्योंकि तरीका बदलने से दफ़ा नहीं बदलती तो बिला तश्वी तुम्हारा तरीका बदलने से भी सजा नहीं बदलेगी फरक सिर्फ यह है कि बिलीस । उसे जुकने से इंकार था तुमें नभी के लिए उतने से इंकार अश्चिक में बहुत खो जो उसका रिजल्ट वही तेरा रिजल्ट प्राबलम क्या था कि इबिलीज को नमाज पढ़ना आता था बचाना नहीं आता तब मैं कंकुलूजन की तरफ जा रहा हूँ अबादत का जो माहसल है वो नमाज है क्या है रूह अबादत ही नमाज है नमाज अटा दो तो अबादत में है क्या है सबसे बड़ी नहमत नमाज है अल्ला बाग ने पूरे कौरान में ये नहीं कहा नमाज कोड़ो क्या परमाया नमाज काइम करो आखरी रुटता है और मेरा वक्त तो निकल चुका लेकिन मैं अपनी तरफ से काट छाट के पांच मिनट और निकाल ला हूँ नमाज काइम करो इस्टेबिलिश यूर फाइव स्टैंस प्रेयर अपनी नमाज को अस्थापित करो क्या कहा रब ताला ने काइम करो हम अची तरह जानते हैं कि कोई चीज़ काइम तभी होती है जब उसे किया भी जाए और बचाया भी करोगे नहीं तो होगी नहीं बचाओगे नहीं तो बचेगी नहीं और जब बचेगी नहीं तो रहेगी और जब रहेगी नहीं तो काई भी नहीं होती आपने सेड़ बनना सबका शोक वैसे एकठा करो सेड़ बन जाओ अब तो खेर एकठा करना भी डेंजर है पता नहीं कौन संकी आ जाए और नोडबंदी कर दे वो भी डेंजर है लेकिन वैसों एकठा करो और उसे बचाओ तब सेड़ बनोगे एक लाग रुपिया रोज कमाओ और त्याड़ लाग उड़ाओ सेड़ बन पाओओगे चाहे इतने अच्छे टीचर हो चन्दिन में भडी टीचर हो जाओगे क्योंकि आने से जादा जाना अल्ला बात फर्माना नमाज काईन करो मतलब पढ़ो भी और पढ़ी हुई नमाज को बचाओ वो गल्दी ने करो जो इबिनी इसने किया कि पढ़ना आता तब बचाना नहीं सिस्फ फैसला कर लो सुनी हो तो जल्से का मचसद हल हो जाए फैसला कर लो कि कि इख कि सी की आ ओदद इन्शाल्픽 शब्स नहीं ए इन्शाल्halb आकि महर्थ एंअ तो अलँभ व्रे दिखई फजके इतनी आसान ने मुलाना कि नगई परेशानी न कोई हैरानी य लुक्त मे पंभी लोगर इशाहिरी नहीं कर दो, is that this is fact, कि नमाज कोई investment नहीं है बगएर खरचा की है, नमाज गरीब भी पढ़े गरीब नवाज भी पढ़े, बंदा भी पढ़े, बंदा नमाज भी पढ़े, अमीर भी पढ़े, फकीर भी पढ़े, इतनी आसान अबादत कि न हज और रोजे क कितरा इसमें खर्चा है, नजदगात कीतरा माल निकालना कोई इप जालना कोई इन्मेस्मेंट नहीं इतनी आसाना है आराम से कहड़े होके प्दोग पॉइंग, कहड़े होके नहीं पढ़ाते पुढ़ोंगा, नहीं पाता कोई बात नहीं बैटके पढ़ लो बैटके भी नहीं पढ़ पा रहा है वैक पॉन में रिड़ की हटी में प्राबलम है कोई बात नहीं लेटके पढ़ लो अमें इतनी आसानी कि लेट के भी नहीं बढ़का रहा है हाथ पैर नहीं हिला है परलाइस हो चुका है कोई बात नहीं पलकों की जुमश से सजदे कर लो वाँ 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 यानि एक तरफ तेरी परेशानी बढ़ी दूसी तरफ अल्लाइ की तरफ से आसानी बढ़ी कितनी आसान अबादत था अब इससे बड़ी मिसाल क्या होगी कि हुजूर का सबसे खतरनाक दुश्मर प्रामर अब ते मोस्ट टेंजरस एनेमी ऑफ होली प्रॉफिस आसलों अहेड आफ हीपोक्रेसी रफसल मुनाफिकी अब्दुल्लाइ बन अबय को भी नमाज पढ़ना आता था रुपू उसे भी करना आता था सच्दा उसे भी करना था जोहर असर मगरी पेशा फजर सब भो पढ़ता था अरे वो तो इश्राफ चाश्ट अवगा बीद तहज्द पढ़े बगल लेटा नहीं था उसी की नमाज को देखके हुदू ने फर्माया था कि कयामत से पहले इसकी सुल्व से ऐसे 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 नमाजी पैदा होंगे कि उनकी नमाज को देखके तुम अपनी नमाज को कम तर जाना था था लेकिन जब बचाने की बात आई तो टाइ टाइ फिश क्यों क्योंकि चमात में पढ़ना सिखाया बचाना नहीं तवज्जो चाहूंगा पढ़ना इतना असन कि मुनाफिकों के हेड को भी आता था तवज्जो अब कड़ी से कड़ी मिल रही बात खत्म हो रही मगर बचाना इतना मुश्कित कि उसके लिए मेरे आखा को बदरो हुद खेबरो खंदत में पर्चमे इसलाम लहरा ना पढ़ा नमाज पढ़ना तो इतना असन कि मुनकिरीने सकाथ को भी नमाष पढ़ना आता था जमात कि हम सकाथ नहीं देंगे नमाष पढ़ने के पढ़ना था मगर बचाया कैसे जाए सिद्धीग एकबर के किरधार ने हमें समझाया नमाष पढ़ना तो इतना असन कि सवाईयों को भी आता था मगर नमाज की रच्छा कैसे की जाये फारुक एफ्याश्म के बेटे हुए लहू ने हमें समझाया नमाज पढ़ना तो इतना हसाम कि पल्वाईयों को भी आता था मगर नमाज को बचाया कैसे जाया रूस्मां दिमृ राहिन की शहादत में हमें समझाया नमाज पढ़ना तो इतना असान की खारजीयों को भी आता था मगर नमाज को बचाया कैसे जाए खुदा के शेर मौला आली की करामत में हमें समझाया खुदा नमाज पढ़ना तो इतना असान की यजीदी कुद्दों को भी आता था मगर नमाज को बचाया कैसे जाए अपने जीवन की आखिरी नमाज बढ़ते हुए सियदा के लालिमा में हुसाइन ने हमें समझाया ये शच वे शच बहुत हो ऐसा नहीं कि यजीदी नमाजी नहीं थे वो नमाजी थे दोनों तरफ नमाज है भूके प्यासे हुसेनी भी नमाज पौ़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़़ आल्ला है तो इनसे पूछना मुला जी बताईए कर्बला में आल्ला किसके सथ çev researcher चानी हुआ करे अन्हाँ में समझ में आजये अगर तुम को नमास के साथ तो वो दोनों तरफ रुःतो वो कि विम्स करें कि तक्वीर नहां कि तक्वीर दोनों तरफ आजान दोनों तरफ रख़गृ। अज़त दोनो तरफ हुजु दोनो तरफ सिलाम दोनो तरफ नमाज अल्ला किसकी तरफ तुई इसका जवाब मैं की दिना तुम क्या दोगे Quran की चमकतिया इतने फैशला सुना दिया इन्नालाह मासाबिरीन आई लोगों ये क्यूंख पूछते हो कि कर्बला में अल्लाह किसकी तरफ ये देखो कर्बला में सबर किसकी तरफ सबर के साथ कौन है अरे सुन। सबर हुसाइन के साथ हुसाइम अपने खुदा के साथ नमास पढ़ना तो इतना आसान की राफजीयों को भी आता था मगर नमास को बचाया कैसे जाए इसके लिए घुस-ई-आजब ने कैलान छोड़ दिया गरीब नमास ने अजमेर के बंजर को अपना संजर बना दिया इसके लिए मखडू मशर्फ ने सर्फनत सिम्नान को लाध मार कर कि छवचे को अबना सिम्नान बना लिया नमास पढ़ना तो इतना असान कि قडरियों झहमीँ जबरियों सब को आता था मुलहिदों को भी आता था फलसफे قدीमा वालों को भी आता था मगर नमाज को बचाया कैसे जाए इसके लिए शेख शेह बुद्दीन सुहरवर्दी ने मौर्चा समाला इमाम मुहमद इबन मुहमद घजाली ने मौर्चा समाला अले नमाज पढ़ना तो इतना असान कि इन बदाकीदों को भी आता तमाम फितनों कीमा वहाबियत और नश्दियत सल्फियत और दिवबंदियत को भी बढ़ना आता मगर नमाज को बचाया कैसे जाए इमाम फजल हख खेराबादी ने हमें समझाया बचाया कैसे जाए मुद्दी सद्रुदीन अजुरदा के फत्वे ने हमें समझाया नमास को बचाया कैसे जाए इमाम मुहिब रसूल अब्दुलकादिर बदायूनी के चस्वे ने हमें समझाया बचाया कैसे जाए तारीख इसलाम के पहले मुनाजिर मुलाना खुलाम दस्तगिर कुसूरी ने हमें समझाया नमाज को बचाया कैसे जाए अब तो, समीरा ई पूरी सहारं पूरी ने हमें बताया और कुफर के ताबूत पर आखरी किल्ट छोगते हुए नमाज को बचाया कैसे जाए इमाम महमद रदाखा फार दिले पर ैलिभी ने हमें सी नारे तक्वीर नारे रिसालत द्यार रिसालत स्यात मुषभा नारे तक्वीर नमस को बचाया कैसे जाएं ये फिकर इमाम महमद रजा है गर मैं एक करदार पेश कर रहा ता आला हदुरत का ये रहे गया था खास तवज्जों के साथ ये फिक्र इमाम अहमद रजा है कि how can you perform your नमाज and how can you protect your नमाज अपनी नमाज को बचाओ कैसे ये फिक्र बहुत कीमती थी तवज्जों चाहूंगा extraordinary बहुत कीमती थी मगर इस फिक्र को लोग चाने कैसे क्योंकि आला हज़रत उलाह आले की किताब सवा ने आला हज़रत पढ़े तो पता चलेगा कि आला हज़रत ने अपनी सारी जिन्दगी दवात और कलम के हवाले कर दी कई निकले ही नहीं दो बार दिली गए दो बार बंबई गए एकिबार कलगता गया एक बार जबल पूर गया गिंती के सफर एक बार मा रह रहा गिंती के सफर यानि सारी सिंदगी इस पथले चलील ने किताब और खलम के हवाले कर दे मसरूफियत का आला हदरत के हालियत था कि एक दिन मेरे दादा हुदूर मुप्तिस जाजम और हुदूर सदूर शरीया मुलाना मुफ्ती अमजद अली साथ दोनों पहुचे और कहा हुदूर बद अकीदों के तर्जमे माइदान में आगे सरकार आप भी तर्जमा करने कहा शहजादे तुम्हें मालूम है मेरे पास पुरसत नहीं मैं कहां से करूँगा हुदूर करना पड़ेगा और भी है तुम लोग जोहर की नमाज के रजब मकार का्युवले के लिए जाहू तब आजाया करो तुम लोग अमिला बोल दिया करो मैं लिक दिया मैं इमला बोल का तुम्होर इल्मी था आज एक आहित का तर्जमा दे दिया जाए, मुफ्ती साब को तो चार बार लोगत देखींगे आला हदरत इमला बोल रहा है, मुखदिस यासम और सदूर शरीया लिख रहा है क्या तबहूर इलमी था बताओ, ऐसे मौके पे आला हदरत बंगाल जाएंगे, बिहार जाएंगे, उडिसा जाएंगे फुरसत नहीं थी, मगर ये फिकर इमाम इहमद रजा बरेली की चहार दीवारी में चमक रही थी बड़ा जरूरी था कि इस फिकर इरजा को बंगाली बोलने वाला भी जाने, बिहारी बोलने वाला भी जाने, उडिया बोलने वाला भी जाने, तर्गू बोलने वाला भी जाने, मरी आलम बोलने वाला भी जाने, हिंदी बोलने वाला भी जाने, सिंधी बोलने वाला भी जा अगर कैसे है इसके लिए इमाम अहमद रजा के कछार के एक शेर नर को चुना गया एक ऐसे मर्द आहन को जिसकी रगों में घोसे आसम कड़ी गयने है गरी नवास की गुलामी का पट्टा मख्दू मश्रफ का ताजे सुल्तानी सर पे है वो शख्स निकला तो वो फिकर इमाम महमद रजा जो बरेली में घूम रही थी उसे आला हज़रत की दुआइं लेकर कश्मीर से चन्या कुमारी तक और बंगाल की ठाड़ी से लेकर काबल की पहाड़ी तक आम कर दिया दुनिया पुकार उठी कि आला हज़रत का बरेली में कलम चल रहा था और मुहदिस आसम का पूरे भारत में कढ़्ोश ले तो वहाँ हो वाँ हो वाँ हो माशाला वह थोड़ा है बादो है चलिए खौते करते मैं भी बतादू की नमाज हो ती कैसे है और नमाज सुपी कैसे है क्या कहा मैंने होती कैसे है और नमाज बच्चती कैसे है ताकि अभी जब इन्शालला फजर की नमाज पढ़ें तो उसे पढ़ने के लिए नहीं पढ़ेंगे इन्शालला उसे बचाने के लिए तैयार हैं फैसला बिल्कुल पक्का है नमाज होती कब है और नमाज अब लोग कि जीएगा तुदु ही सब कुछ है जो कुछ कहा तो तेरा खुस्न हो गया महदूद वमा तुफीकी इल्ला बिल्ला वा आखिर दाबाना अनिल्हम्दु लिल्हार्बी नस्राम